नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप राष्ट्रपति भवन के म्यूज़ियम में विज़िट करना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कैसे टिकट्स बुक करनी है, कैसे अपना स्लॉट बुक करना है और यहाँ पे टिकट प्राइस पर पर्सन की कितनी रहेगी और स्टूडेंट्स की, अडल्ट्स की, चाइल्ड की क्या रहेगी, वो सारी ही डिटेल वीडियो हमने बनाई हुई है यहाँ पे। सबसे पहले आपको यहाँ पे राष्ट्रपति भवन की वेबसाइट पे आ जाना है। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है। डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे। जैसे आप इस वेबसाइट पे पहुँचेंगे, यहाँ पे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, Rashtrapati Bhavan museum, welcome to Rashtrapati Bhavan museum. वहीं आपको कॉर्नर में ऊपर साइड यहाँ पे बुक नाउ का एक ऑप्शन दिखेगा, राइट हैंड साइड ऊपर कॉर्नर में, उसमें आपको क्लिक करना है। उसमें आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी डेट सेलेक्ट कर लेनी है, डेट एंड स्लॉट। तो यहाँ पे आप डेट जैसे कुछ भी, जिस भी डेट को आप जाना चाहते हैं, मैक्सिमम आप वन मंथ तक का, टू मंथ तक का कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे कर लेते हैं तीस नवंबर को। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइमिंग सेट कर लेनी है, टाइम ऑफ विजिट। यहाँ पे साढ़े नौ, ग्यारह, साढ़े बारह, दो और शाम के साढ़े तीन, ये यहाँ पे पांच स्लॉट हैं। आपको अपना स्लॉट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है किस स्लॉट में आप जाना चाहते हैं। आप सुबह, दिन में, दोपहर बाद या फिर शाम को, जब भी आप जाना चाहते हैं। जैसे हम यहाँ पे ग्यारह बजे का स्लॉट बुक कर लेते हैं तो आपको इलेवन ए एम में क्लिक करना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिखते हैं, जैसे individual and small group. Maximum तीस लोगों का ग्रुप हो सकता है। वहीं अगर आप स्कूल कॉलेज से हैं तो उसमें भी मैक्सिमम तीस लोगों का ग्रुप हो सकता है। यहाँ पे आप अगर आप स्कूल कॉलेज से हैं तो फिर आपको यहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं देने हैं अगर आप केंद्रीय विद्यालय या गवर्नमेंट स्कूल से हैं। अगर आप अदर कोई कॉलेज से या फिर अदर कोई स्कूल से हैं तो फिर आपको यहाँ पे चार्जेस देने पड़ेंगे फिफ्टी रुपीज़ पर पर्सन अबव एट ईयर। एट साल से बड़े जो होंगे उनको, एट साल से छोटे जो होंगे, आठ साल से छोटे, उनको यहाँ पे कोई चार्जेस नहीं देने। अगर आप केंद्रीय विद्यालय या गवर्नमेंट स्कूल से हैं तो फिर आपको कोई चार्ज नहीं देना है। आप आठ साल से बड़े भी हैं तब भी आपको यहाँ पे कोई भी चार्ज नहीं देना है। अगर आप अकेले जा रहे हैं तो आपको यहाँ पे इंडिविजुअल एंड स्मॉल ग्रुप का ऑप्शन दिख रहा है एक, इस साइड लेफ्ट हैंड साइड, इसमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जैसे डेट हमने बताई दिया था तीस और ग्यारह बजे का स्लॉट हमने बुक कर दिया है। उसके बाद अगर आप आठ से छोटे हैं, आठ साल से छोटी आपकी उम्र है तो आपको यहाँ पे कोई चार्जेस नहीं लगने वाले हैं। अगर आप आठ साल से बड़े हैं तभी फिफ्टी रुपीज़ पर पर्सन यहाँ पे चार्ज होंगे। अगर आप फॉरेनर हैं तो भी आपको फिफ्टी रुपीज़ पर पर्सन देना पड़ेगा, उसमें कोई एज लिमिट नहीं है। सभी को पचास रुपये पर पर्सन यहाँ पे चार्जेस देने पड़ेंगे। पचास रुपये पर पर्सन यहाँ पे टिकट प्राइस होगी।
उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू कर लेना है। कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, गेट ओटीपी में क्लिक करना है, उस नंबर पे एक ओटीपी आएगी। ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई कर लेनी है अपनी ओटीपी। उसके बाद यहाँ पे आपकी डिटेल्स आएंगी। जैसे यहाँ पे मोबाइल नंबर तो आपने डाल ही दिया था तो मोबाइल नंबर पहले से आएगा। आपको यहाँ पे अपना नेम, यहाँ पे ईमेल आईडी, यहाँ पे अपना स्टेट डाल लेना है जिस भी स्टेट से आप आ रहे हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे अपनी सेलेक्ट आईडी टाइप, कौन सी आईडी आप वहाँ लेके जाएंगे वो आईडी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। आईडीज़ में यहाँ पे Aadhaar card, PAN card, driving licence, passport, voter ID card, government issue कोई भी आईडी कार्ड या स्टूडेंट कार्ड या पासबुक या फिर अदर कोई भी आईडी यहाँ पे चलेगी, लेकिन आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कौन सी आईडी आप लेके जाएंगे अपने साथ में। उसके बाद आपको एक कैप्चा फिल करना है, उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं आपकी डिटेल्स फिर से शो हो रही हैं। विजिट शेड्यूल आपका क्या है यहाँ पे दिखा रहा है, तीस नवंबर को टाइमिंग है आपके दिन के ग्यारह बजे और यहाँ पे आप आठ साल से बड़े हैं, एक बार एक पर्सन यहाँ पे है तो टोटल आपको फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे पे करनी है। पे नाउ में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन दिखेंगे, S B I net banking, other bank net banking और यहाँ पे S B I debit card, other bank debit card, credit card या फिर यहाँ पे आप यूपीआई से कर सकते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करेंगे तो यहाँ पे बैंक चार्जेस देने पड़ेंगे आपको, लगभग तेरह रुपये आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे देने पड़ेंगे और आप इन सब चीज़ों से यहाँ पे अपनी पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपकी पेमेंट रिसिप्ट्स आपकी ईमेल आईडी और आपके फ़ोन नंबर पे आ जाएंगी। तो इतनी ही आसानी से आप rashtrapati bhavan museum की टिकट्स बुक कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।